नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं 25 फीट बाय 45 फीट का बहुत ही शानदार सा Home design. इसमें हम लोगों ने तीन बेडरूम, एक हॉल, एक किचन प्रोवाइड किया है और साथ में एक बहुत ही शानदार सा पार्किंग भी प्रोवाइड किया है। वेंटिलेशन का खास ध्यान रखा गया है इस houseplan में। यहाँ पे टोटल पंद्रह कॉलम प्रोवाइड किए गए हैं। कॉलम की साइज़ की बात करें तो कॉलम का साइज़ जो होने वाला है वो नौ इंची बाय नौ इंची कॉलम का साइज़ होने वाला है दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा फ्रंट जो है 25 फीट का है। बहुत ही शानदार सा दोस्तों ये होम का डिज़ाइन है। आप फ्रंट का डिज़ाइन देख सकते हो। और गेट की बात करें तो 10 फीट का हम लोगों ने गेट प्रोवाइड किया है और गेट के ही जस्ट बगल हम लोगों ने बाउंड्री वॉल प्रोवाइड की है। बाउंड्री वॉल का डिज़ाइन आप देख सकते हो, बहुत ही शानदार तरीके का बाउंड्री वॉल का डिज़ाइन है दोस्तों। जैसे ही यह गेट के इस तरफ से आप एंट्री करोगे सबसे पहले आपको एक बहुत ही शानदार सी पार्किंग मिलेगी दोस्तों। पार्किंग का साइज़ यहाँ पे होने वाला है बारह feet by seventeen feet five inch हमारा पार्किंग का जो है टोटल एरिया दोस्तों होने वाला है। पार्किंग के ही बगल में एक हम लोगों ने छोटा सा गार्डन प्रोवाइड किया है दोस्तों। अगर जो हम लोग उस गार्डन की साइज़ की बात करें तो गार्डन का जो साइज़ होने वाला है वो five feet by thirteen feet nine inch हमारा गार्डन का साइज़ होने वाला दोस्तों। दोस्तों गार्डन के ही जस्ट बगल हम लोगों ने अपना पहला बेडरूम प्रोवाइड किया है। इस बेडरूम में दोस्तों वेंटिलेशन का खास ध्यान रखा गया है। बेडरूम की साइज़ की बात करें तो उसका जो साइज़ होने वाला है वो 11 फीट 4 इंच बाय 12 फीट हमारा पहले बेडरूम का साइज़ होने वाला है दोस्तों। दोस्तों पहले ही बेडरूम के जस्ट बगल हम लोगों ने एक बहुत ही शानदार सा लिविंग एरिया डिज़ाइन किया है। आप देख सकते हो लिविंग एरिया की साइज़ की बात करें तो इसका जो साइज़ होने वाला है वो 15 फीट 8 इंच बाय 10 फीट हमारा लिविंग एरिया का साइज़ होने वाला है। लिविंग एरिया में हम लोग हम लोगों ने डाइनिंग एरिया को भी कंबाइन रखा हुआ है दोस्तों। लिविंग एरिया का आप इंटीरियर देख सकते हो, बहुत ही शानदार सा इंटीरियर बनाया गया है दोस्तों। और लिविंग एरिया के ही अपोजिट में हम लोगों ने यहाँ पे एक छोटा सा किचन प्रोवाइड किया है। किचन की साइज़ की बात करें तो ये seven feet five inch by ten feet हमारा किचन का साइज़ दोस्तों होने वाला है। किचन के ही जस्ट बगल में हम लोगों ने दूसरा बेडरूम प्रोवाइड किया है और उसी के बगल हम लोगों ने तीसरा बेडरूम प्रोवाइड किया दोस्तों। और दोनों बेडरूम के साथ हम लोगों ने अटैच टॉयलेट प्रोवाइड किया दोस्तों। टॉयलेट के साइज़ की बात करें तो इसका जो साइज़ होने वाला है वो six feet by four feet हमारा टॉयलेट का साइज़ दोस्तों होने वाला है, जो कि दूसरे बेडरूम से अटैच है। दूसरे बेडरूम के साइज़ की बात करें तो इसका जो साइज़ होने वाला है दोस्तों वो बारह फीट बाय ग्यारह फीट हमारा दूसरे बेडरूम का साइज़ होने वाला है। और दूसरे ही बेडरूम के जस्ट बगल हम लोगों ने तीसरा भी बेडरूम को डिज़ाइन किया है और दोनों बेडरूम को हम लोगों ने एक ओटीएस से जोड़ दिया है दोस्तों, ओटीएस से, जिससे कि बहुत ही प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन हो सके दोस्तों। अब आप देख सकते हो हमारा तीसरा बेडरूम जो है वो 11 फीट 4 इंच बाई 11 फीट का हमारा तीसरा बेडरूम है दोस्तों। और बहुत ही शानदार तरीके से इसको डिज़ाइन किया गया, वास्तु का ध्यान रखा गया है और स्पेशली वेंटिलेशन का ध्यान रखा गया है, जिससे कि लाइट कमरे में ना आए तब भी सूरज की रोशनी आपके कमरे में आराम से आए दोस्तों। और बहुत ही शानदार था, बहुत ही कम बजट का ये ghar ka naksha था दोस्तों। इस घर को बनवाने का बजट जो आने वाला है वो आठ से नौ लाख के नियर अबाउट इस घर को बनवाने का बजट आने वाला है दोस्तों। बहुत ही शानदार और बहुत ही कम बजट में हम लोगों ने इस ghar ka naksha डिज़ाइन किया है दोस्तों।
दोस्तों होप सो ये वाली वीडियो आपको अच्छी लगी हो। इस houseplan में हम लोगों ने तीन बेडरूम, एक हॉल, एक किचन प्रोवाइड किया था और साथ में हम लोगों ने पार्किंग भी प्रोवाइड किया था दोस्तों। वेंटिलेशन का खास ध्यान रखा गया है और साथ में वास्तु का भी इस houseplan में ध्यान रखा गया है दोस्तों। दोस्तों अगर जो आप चार से पाँच लाख के बजट के घर देखना चाहते हो तो ऊपर की तरफ हमने लिंक प्रोवाइड किया है, वहाँ पर आप क्लिक करके जाके नक्शे देख सकते हो चार से पाँच लाख के घर के बजट के दोस्तों। बाकी दोस्तों अगर जो आपको हमसे नक्शा बनवाना है तो नीचे दिए हुए नंबर पर आप कॉल करके हमसे नक्शा भी बनवा सकते हो और हमारी पेड सर्विस है दोस्तों। बाकी अगर जो आपको फ्री सर्विस चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाओ, अपने प्लॉट का साइज़ कमेंट करो और जिससे हम अगली वीडियो आपके प्लॉट के साइज़ के हिसाब से बना सके दोस्तों। बाकी दोस्तों अगर आपको नक्शा बनवाना है, पेड सर्विस है, तो आप हमें मैसेज पर्सनली मैसेज कर सकते हो मेरे Whatsapp नंबर पे दोस्तों। बाकी हम हर टाइप का नक्शा बनाते हैं, डिज़ाइन बनाते हैं, 3D elevation बनाते हैं, जो भी आपको चाहिए वो हम बना के आपको डिलीवर कर देंगे जैसा भी आपको चाहिए होगा दोस्तों। कम से कम बजट में हम लोग पूरी डिज़ाइनिंग करते हैं हैं दोस्तों। दोस्तों अगर जो आप हमारी वीडियो में फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, जिससे आप अगली बार हमें देख सको। फिर हम आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बने रहने के लिए।